Hello everyone, I am Abhiruchi Singh और मैं आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel English Mania Academy में। आज मैं आपके सामने CDP का चैप्टर थ्री लेके आई हूँ, जो है principle of growth and development. इससे पहले वाले वीडियोस में मैंने आपको चैप्टर वन एंड चैप्टर टू पढ़ाया था। आज चलिए चैप्टर थ्री। पहले हम ये समझते हैं कि इन सिद्धांतों को पढ़ना जरूरी क्यों है। हम सिद्धांत इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि जो मनुष्य में जो विकास है वो तरह-तरह से होता है, लेकिन सारे ही ह्यूमन बीइंग में कुछ चीज़ें हमेशा ही देखी जाती हैं और उन्हीं के बेसिस पे कुछ सिद्धांत बनाए गए, कुछ प्रिंसिपल बनाए गए। चलिए अपने प्रिंसिपल्स को हम स्टार्ट करते हैं। Principle of continuity. Principle of continuity क्या कहता है? The process of development is a life long process and growth grows throughout the life. This process begins with conception and continues till death. जो विकास की प्रक्रिया है वो आपकी लाइफ लॉन्ग चलने वाली प्रक्रिया है, या इसे कह सकते हैं जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, जो माता के गर्भ से लेके मनुष्य की मृत्यु तक चलती है और ये कहीं निरंतर चलती है, कहीं पर रुकती नहीं है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Principle of uniform pattern. Principle of uniform pattern ये कहता है कि कहीं का भी क्यों बच्चा क्यों ना हो, वो एक ही फैमिली या आपके डिफरेंट फैमिलीज या डिफरेंट कंट्रीज का बच्चा क्यों ना हो, जो एक विकास का जो विकास की जो प्रक्रिया है कुछ पैटर्न्स को फॉलो करते जाती है और जो वो पैटर्न सब में सेम ही होता है, एक जैसा ही होता है। जैसे there is a uniform pattern in the process of development beside too many individual differences. बच्चों में डिफरेंसेस तो होते हैं, हर इंसान एक जैसा नहीं होता, हर बच्चा एक जैसा नहीं होता, सारे ही बच्चों में कुछ ना कुछ डिफरेंस होते हैं according to their according to their heredity and environment. तो लेकिन सारे ही बच्चे डिफरेंट HEREDITY और डिफरेंट ENVIRONMENT के होने के बाद भी एक पैटर्न को फॉलो करते ही विकास की प्रक्रिया में आगे बढ़ते हैं। जैसे अगर देखा जाए example, language development in children occurs within a certain definite sequence. कोई भी बच्चा हो, कहीं का भी बच्चा क्यों ना, जो बोलने की प्रक्रिया लैंग्वेज डेवलपमेंट है उसके अंदर वो एक सीक्वेंस में ही चलता है। पहले बच्चा बैबलिंग करता है, फिर वो कुछ लेटर्स बोलना सीखता है, फिर उसके बाद कुछ वर्ड, फिर सेंटेंसेस वो बोलने लगता है। और हर बच्चे में ये होता है, ये तो नहीं होता कि पहले बच्चा लेटर सीख जाए फिर उसके बाद वो वर्ड्स बोले, फिर उसके बाद वो बैबलिंग करना शुरू करे। ये एक सीक्वेंस है और इसी सीक्वेंस में हर बच्चे में ये प्रक्रिया होती है। अगर देखा जाए जो आपकी स्टेजेज है डेवलपमेंट की जो स्टेजेज हैं, प्रीनेटल, इन्फेंसी, चाइल्डहुड, अडोलसेंस या अडल्टहुड, ये जो सारे ही स्टेजेज है हर बच्चा इन्हीं स्टेज में इसी सीक्वेंस में ही आगे बढ़ता है। पहले हर बच्चे में प्रीनेटल स्टेज ही आती है, फिर इन्फेंसी ही आती है, फिर चाइल्डहुड। ये तो नहीं कि अगर हम बात करें कि अमेरिका का बच्चा है तो उसमें पहले चाइल्डहुड पहले आएगा फिर इन्फेंसी आएगी, नहीं, ऐसा नहीं होता। ये सारे ही बच्चे भले कहीं का बच्चा क्यों ना हो, सारे एक ही पैटर्न को फॉलो करते हैं।
प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस, बच्चे भले ही सारे पैटर्न को फॉलो करते हैं, एक ही ऐसे पैटर्न को फॉलो करते हैं आगे बढ़ते हैं, लेकिन सब में उन पैटर्न को फॉलो करने की अपनी एक गति होती है, सारे बच्चे अपनी ही गति से आगे बढ़ते हैं। जैसे अगर हम बात करें एक ही फैमिली के दो बच्चे में सीखने की प्रक्रिया सेम नहीं थी, भले ही वो दोनों सिबलिंग्स ही क्यों ना हो, किसी के क्या होता है, किसी के दांत पहले आते हैं, किसी के दांत बाद में आते हैं, कोई जल्दी चलना सीखता है, कोई देर में सीखना चलता है। वो बच्चा यही सीखता तो एक ही तरीके से, लेकिन गति दोनों की अलग-अलग है। Each child grows at his own unique pace and has individual aspects of his development. सारे बच्चे की अपनी एक गति होती है और सबके अपने-अपने तरीके होते हैं सीखने के। Two children at the same age will have individual physical, emotional and social differences in their development. सारे ही बच्चे, भले वो एक ही फैमिली के बच्चे क्यों ना हो, समान उम्र के बच्चे क्यों ना हो या डिफरेंट फैमिली के बच्चे क्यों ना हो, सब में अपनी जो डेवलपमेंट की प्रोसेस है अपनी गति से चलती है। कोई बच्चा फिजिकली उसी एज में फिजिकली ज़्यादा लंबा होता है, कोई थोड़ा कम लंबा होता है, कोई इमोशनली ज़्यादा डेवलप होता है, कोई कम डेवलप होता है। वो क्या है, आपका अपना अपना हर अपनी हर इंसान हर इंसान अपनी अपनी गति से ही आगे बढ़ता है। अब हम आते हैं principle of predictability of development. Principle of predictability of development कहता है कि it is possible to predict the development in a child, that is child's intelligence, interest and capability. हम क्या कर सकते हैं, बच्चे के बच्चे का डेवलपमेंट को हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं। बच्चे में कैसा विकास होगा, बच्चा कहाँ तक जाएगा, कितना विकास करेगा और उसकी प्रोसेस कितनी अच्छी या कितनी कठिन रहेगी, ये एक टीचर या फैमिली में जो बच्चे के बहुत क्लोज होते हैं, फादर जो पेरेंट्स होते हैं, वो समझ जाते हैं कि बच्चा आगे जाके क्या बनेगा, वो एडोलसेंस में या चाइल्डहुड में या अपने अडल्टहुड में क्या क्या बन के निकलेगा। थोड़ा तो बच्चे पेरेंट्स प्रिडिक्ट कर लेते हैं, वो हंड्रेड परसेंट ना कर पाए लेकिन कुछ प्रिडिक्शन उनके अंदर आ जाता है बच्चे को लेके। ऐसा ही टीचर के साथ भी। तो इस प्रिडिक्शन वाले प्रिंसिपल को या सिद्धांत को समझते हैं टीचर क्या कर सकते हैं। टीचर इस सिद्धांत का उपयोग ऐसे कर सकते हैं कि वो बच्चे को ऐसे टास्क दे जो वो अचीव कर सके या जो उसके लिए थोड़ा सा फेवरेबल हो या उसके इंटरेस्ट के हो, या आप समझ सकते हैं इंटेलिजेंस, मतलब उसकी इंटेलिजेंस आप उसको बिल्कुल कठिन दे देंगे, कठिन चीजें देंगे, लेकिन बच्चा उस तरीके का तो है ही नहीं ना, वो उतने कठिन सम्स या इतनी कठिन प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकता। तो बच्चे को उसके अकॉर्डिंग ही चीजें दी जाती है, इम्पॉसिबल टास्क कभी नहीं दिए जाते। तो टीचर इस बेसिस पे ये समझ सकता है कि बच्चे को हम कैसे टास्क दें कंप्लीट करने के लिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Principle of joint product of heredity and environment. आपका जो ये डेवलपमेंट है ये आपका HEREDITY और ENVIRONMENT का गुणनफल है या प्रोडक्ट है। ये मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, जहाँ पर मैंने आपका सेकंड चैप्टर कवर किया था, influence of HEREDITY and ENVIRONMENT। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि HEREDITY क्या होती है। HEREDITY क्या है? अनुवांशिकता। जो भी करेक्टर हमें अपने पेरेंट्स या फोर फादर से मिले वो आपका HEREDITY है। और ENVIRONMENT क्या? HEREDITY को छोड़ के जो भी हमारे चारों तरफ चीजें हैं वो आपका ENVIRONMENT है या आपकी सराउंडिंग है। माता का गर्भ भी एक ENVIRONMENT में ही प्रया ENVIRONMENT में ही कंसीडर किया जाता है। They both are complementary to each other. Development is possible on when heredity and environment combine. Development तभी संभव है, तभी हो सकता है विकास जब HEREDITY और ENVIRONMENT साथ में काम करें, साइमल्टेनियसली चले। अगर बच्चा HEREDITY के लिए बहुत अच्छा है, उसको ENVIRONMENT अच्छा नहीं मिलेगा तो बच्चे की जो लिमिट थी या जब बच्चा जहाँ तक पहुँच सकता था बच्चा वहाँ कभी नहीं पहुँच पाएगा, क्योंकि बच्चे को ENVIRONMENT अच्छा नहीं मिला है। और बहुत बार केस में ये होता है कि बहुत अच्छा ENVIRONMENT दे दीजिए लेकिन बच्चे में उतनी कैपेबिलिटीज नहीं है। HEREDITY, आप बच्चे को क्या दिया आपने, एक मैथमेटिशियन बनने लायक या साइंटिस्ट बनने लायक ENVIRONMENT दिया, बहुत बढ़िया, लेकिन क्या है बच्चे का तो क्रिएटिव पक्ष ज्यादा मजबूत है ना, बच्चा क्रिएटिवली ज्यादा एक्टिव है, तो बच्चे का, बच्चा वहाँ नहीं पहुँच सकता जहाँ पर उसे पहुँचना चाहिए, क्योंकि आपने उसको फेवरेबल ENVIRONMENT दिया ही नहीं है। उसको आर्टिस्टिक नेचर का है बच्चा, आर्टिस्टिक उसमें डाला ही नहीं, ENVIRONMENT में डाला ही नहीं है। तो बच्चे को अगर अच्छा, बच्चे का अच्छा डेवलपमेंट होना है तो बच्चे को ENVIRONMENT उसकी HEREDITY के अकॉर्डिंग उसको देना चाहिए और ENVIRONMENT हमेशा ही अच्छा होना चाहिए। कभी-कभी अच्छे बच्चे भी, अच्छे हेरिडिटी का करेक्टर वाले बच्चे भी पुअर ENVIRONMENT, पुअर नरिशमेंट की वजह से बहुत पीछे रह जाते हैं। Neither on its own alone can ensure development, और इनमें से सिर्फ एक ही किसी भी बच्चे के डेवलपमेंट को निर्धारित नहीं कर सकता, ना सिर्फ HEREDITY ना ही सिर्फ ENVIRONMENT, दोनों बहुत जरूरी हैं बच्चे में विकास के लिए। बहुत बार देखा गया बच्चा HEREDITY के लिए थोड़ा वीक है लेकिन उसको ENVIRONMENT बहुत अच्छा दिया जाता है, बहुत उसके हेरिडिटिकल करेक्टर के अकॉर्डिंग दिया जाता है, तो बच्चा काफी आगे जाके बहुत अच्छे से डेवलप करता है और एक सफल इंसान बन के निकल सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Principle of total development. Principle of total development क्या कहता है? The development of the human body occurs as whole such as social, mental, physical, emotional development. मतलब जो ह्यूमन में विकास होता है, जो मनुष्य में या बच्चे में विकास होता है, वो आपका क्या कह सकते हैं आप, चहुमुखी होता है, वो चौतरफा उसमें विकास होता है। अगर वो फिजिकली डेवलप कर रहा है तो साथ में सोशली भी वो डेवलप करेगा, मेंटली भी करेगा, इमोशनली भी वो डेवलप करेगा, उसमें चारों उसका हर तरफ से विकास होगा। मतलब ह्यूमन डेवलपमेंट मतलब ये नहीं है कि सिर्फ फिजिकली उसका डेवलप होना, उसको सारे ही एस्पेक्ट्स में डेवलप होना है, वही आपका डेवलपमेंट, कहीं भी रुकना नहीं है, हर एस्पेक्ट में उसका विकास होना है, तभी वो डेवलपमेंट माना जाएगा। Principle of inter relation. In this principle of development, all the development aspects such as cognitive, social, emotional behavior are correlated with, e-, with each other. जो भी आपके एस्पेक्ट्स हैं, जो भी डोमेन्स हैं, वो सब आपस में रिलेटेड है। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि अगर एक भी हमारा डोमेन या एक भी हमारा एस्पेक्ट इफेक्टेड होगा तो इट मीन सभी उसमें इफेक्टेड हो जाएँगे। जैसे अगर बच्चा फिजिकली वेल ग्रो नहीं कर रहा है या वीक है, उसे न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिल रहा, तो बच्चा क्या हो जाएगा, इमोशनली भी थोड़ा वीक हो जाएगा, सोशली भी वीक हो जाएगा। जैसे आपने इतना देखा होगा जो बच्चे थोड़े कमजोर होते हैं वो रोते भी जाता है, वो रोते भी ज्यादा है। जो बच्चे रोते हैं तो वो सोशली भी उतना डेवलप नहीं कर सकते, तो उनका सारे एक एस्पेक्ट से सारे के सारे एस्पेक्ट्स उसके इफेक्टेड हो गए। अगर एक में बच्चा अच्छा कर रहा है, अधिकतर देखिए ये होता है, बच्चा अगर एक एस्पेक्ट में अच्छा जा रहा है, एक दो एस्पेक्ट्स में अच्छा जा रहा है, तो उसके बाकी एस्पेक्ट भी नेचुरली अच्छे होने लगते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Principle of integration. Principle of integration क्या कहता है? According to this principle, child first learns the use of whole organs, then his specific part, then he learns to integrate those parts. Example, first he moves his entire hand, then he moves his finger and then integrates both the movement. इसमें ये कहा गया कि बच्चा पहले होल बॉडी पार्ट्स को हिलाना शुरू करता है, होल ऑर्गन्स को हिलाना शुरू करता है, फिर उसके बाद वो अपने छोटे-छोटे फाइन मोटर स्किल, मैंने बताया था ना आपको, पहले एक ग्रॉस मोटर स्किल्स को डेवलप करता है, फिर उसके बाद उसके फाइन मोटर स्किल्स डेवलप होते हैं। और जब ग्रॉस मोटर स्किल्स को डेवलप हो जाते हैं फाइन मोटर स्किल्स के साथ, वो दोनों को कंबाइन करके भी अपने टास्क को कंप्लीट करता है। जैसे बच्चा जब राइटिंग करता है तो वो फाइन मोटर स्किल्स यूज करता है और साथ में कुछ ना कुछ तरीके से उसके ग्रॉस मोटर स्किल्स भी यूज होते हैं। बच्चा अगर प्लेयर है, वो क्रिकेट खेलता है, बैट, वो बॉलर है, तो बॉलिंग करते समय उसके दोनों ही आपके होल ऑर्गन भी यूज होगा, स्पेसिफिक ऑर्गन भी यूज होंगे, स्पेसिफिक पार्ट्स भी यूज होंगे। जब बच्चा थ्रो करेगा वो अपनी फिंगर्स के थ्रू करेगा, और बच्चा जब, अ, फिंगर्स में उसको स्पिन कराना, एक तरह से थ्रो भी कह सकते हो आप, स्पिन जब कराएगा अपने फिंगर्स की हेल्प से कराएगा, और उस समय उसका अपना हैंड, उसके आर्म सभी उसका साथ इंटीग्रेट होंगे। तो मतलब बच्चा इंटीग्रेट करके चलता है किसी, किसी कंप्लीट टास्क को करने के लिए, किसी एक टास्क को करने के लिए बच्चे को कभी-कभी अपने होल ऑर्गन्स के साथ स्पेसिफिक पार्ट्स को इंटीग्रेट करना पड़ता है, और मैक्सिमम केस में यही होता है, वो ऐसे ही काम करता है इंटीग्रेशन के थ्रू। अब हम आगे बढ़ते हैं principle of development from general to specific. बच्चा क्या है आपका, हमेशा जनरल से स्पेसिफिक की तरफ बढ़ता है। In this child learns initially general behaviour, then moves towards specific. Example, in the beginning a child calls all birds are chidiya, later he learns the name of various birds and start addressing them. मतलब पहले बच्चा क्या सीखता है, जैसे कोई बच-, छोटा सा बच्चा है, वो कोई भी उड़ती चीज देखता है तो उसको बोलता है ये चिड़िया है।
वो कुछ भी आप उसे बोल दीजिए ये अगर एक बार चिड़िया देख ली उसने, वो उड़ रही है तो बोलेगा ये चिड़िया है। फिर धीरे धीरे वो क्या करता है कि हर चीज को जो भी उड़ती हुई देखता है उसे वो चिड़िया ही समझता है। फिर उसके बाद धीरे धीरे उसमें कॉग्निटिव डेवलपमेंट आता है। धीरे धीरे डेवलपमेंट के साथ वो ये समझने लगता है कि सारी जो उड़ने वाली चीजें होती है वो चिड़िया ही नहीं है, चिड़िया भी एक ही तरीके की नहीं होती, चिड़िया भी तरह तरह की होती है। वो स्पेसिफिक चिड़ियाओं को पहचानने लगता है, पैरेट, क्रो, पिजन सबको पहचानने लगता है और उनको कहता है कि ये क्रो है, ये पिजन है, वो समझ जाता है। और पहले जिस एरोप्लेन को चिड़िया कहता था, अब वो ये भी समझ जाता है कि हर उड़ती हुई चीज एरोप्लेन नहीं होती, हर उड़ती हुई चीज चिड़िया नहीं होती, एरोप्लेन भी होती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Principle of development of direction. Development of the child follows an orderly pattern. जो आपका डेवलपमेंट की प्रक्रिया वो एक दिशा की तरफ चलती है, एक डायरेक्शन से चलती है। वो देखिए कहाँ से कहाँ चलती है। Development of the child follows an orderly pattern. जो बच्चे का डेवलपमेंट होता है वो एक ऑर्डर को फॉलो करते ही आगे बढ़ता है। जैसे पहला है सिफेलोकैडल सीक्वेंस। सिफेलोकैडल सीक्वेंस को अगर हम हिंदी में कहें तो इसे कहा जाता है सिरोत्पदोन्मुखी। सिरोत्पदोन्मुखी मतलब है आपका हेड टू टो, मतलब सर से लेके पैर तक का जो विकास है इस सीक्वेंस में उसका विकास होता है। In this the head of the child develops first, followed by trunk, last of all develops the child's leg. सबसे पहले आपका क्या होता है डेवलप, हेड डेवलप होता है, फिर गर्दन होती है, फिर बाकी नीचे का पार्ट्स उसके बच्चे के डेवलप होते हैं। इसी सीक्वेंस में डेवलपमेंट की प्रक्रिया चलती है। ये नहीं कि पहले उसका ट्रंक डेवलप हो गया फिर उसका हेड हुआ या फिर उसका फिर टो हुआ, ऐसे नहीं होता। विकास की प्रक्रिया आपकी हेड टू टो या टॉप टू टो चलती है। इसे आप लॉन्गिट्यूडनल सीक्वेंस भी कह सकते हैं। दूसरा आता है आपका प्रॉक्सिमो डिस्टल सीक्वेंस, जिसको हिंदी में कहा गया समीपस्थ दूरस्थ दूरस्थ विकास, मतलब आपके सेंट्रल से आपकी पेरीफेरी की तरफ या मतलब बाहर की तरफ जो विकास होता है वो आपका proximo distal sequence. In this development proceed from centre to peripheral areas of the body. First develop the fundamental muscles, then develop heart, chest, etc. जो डेवलपमेंट है वो आपका क्या है, सेंटर से पेरीफेरी की तरफ हो रहा है। सबसे पहले स्पाइनल कॉर्ड कॉर्ड डेवलप होती है, फिर मसल्स डेवलप होती हैं, फिर आपका हार्ट डेवलप होता है, फिर चेस्ट डेवलप होती है। ये तो नहीं था कि पहले चेस्ट डेवलप हो जाए फिर हार्ट डेवलप, नहीं, पहले क्या होता है आपका अंदर की चीजें, पहले आपके सेंटर में डेवलपमेंट था, फिर ये बाहर की तरफ बढ़ता है। तो ये याद रखिएगा, कभी कंफ्यूज मत होइएगा। ये बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको बहुत ध्यान से इस टॉपिक को समझना और एग्जाम में इसको लेके चलना है, कंफ्यूज मत होइएगा। आगे बढ़ते हैं।
Principle of maturation and learning. Principle principle of maturation and learning क्या कहता है? Maturation is unfolding of characteristic potentially present in individual. Maturation of unfolding of characteristics मतलब है जो ह्यूमन बीइंग है या बच्चे में कुछ पोटेंशियल होती है, कुछ क्षमताएँ होती हैं, उसका धीरे धीरे मेच्योरिटी के साथ निकल के आना, उन करेक्टरिस्टिक्स का दिखना या उनमें डेवलपमेंट होना, यही आपका, ये किस पे डिपेंड करता है? मैच्योरेशन पे डिपेंड करता है। बच्चा जिस तरीके से परिपक्व होगा उसका विकास भी उसी तरीके का होगा। आप समय से पहले किसी बच्चे को कुछ चीजें सिखा नहीं सकते। जैसे अगर बच्चा, बच्चे की जो मसल्स हैं वो चलने लायक नहीं हुई हैं तो आप उसको चला नहीं सकते, क्योंकि मसल्स में उतनी मजबूती नहीं आई है, मसल्स उसकी उतनी अच्छे से डेवलप नहीं होगी हुई है, मैच्योर नहीं हुई। जब उसकी मसल्स मैच्योर हो जाएँगी, उसकी बोन्स मैच्योर हो जाएँगी, तभी वो चले, तभी वो खड़ा हो सकता है, तभी वो चल सकता है। उम्र से पहले वो इन कामों को नहीं कर सकता है, मैच्योरेशन से पहले इस काम को नहीं कर सकता है। जैसे अगर आप छोटे से बच्चे को बोलिए, सेकंड क्लास में बच्चे जो पढ़ता है उसको बोलिए फिफ्थ या सिक्स का कोई प्रॉब्लम सॉल्व करे मैथ की, तो शायद वो बच्चा ना कर पाए, क्योंकि बच्चे का जो मेंटल स्टेटस है, बच्चा उतना मैच्योर ही नहीं हुआ है। उसके बाद दिमाग भी है, उसके बाद सब कुछ है, उसके बाद हाथ भी है, उसके बाद कॉपीज भी है, सब कुछ है उसके पास, लेकिन बच्चा कर नहीं सकता, क्योंकि बच्चे, बच्चा का जो मेंटल है मैच्योरेशन उतना नहीं हुआ है, बच्चा उतना मैच्योर नहीं हुआ है अभी। वैसे ही पढ़ने को लेकर भी है, बच्चे के पास आईज भी होती हैं, वो देख भी सकता है, लेकिन वो पढ़ना तभी शुरू करता है जब वो मैच्योर हो जाता है, उस लायक वो हो जाता है। These characteristics come from individual genetics inheritance. और ये कैरेक्टरिस्टिक्स बच्चे को कहाँ से मिलते हैं? ये जो है गुण वो कहाँ से आते हैं? बच्चे के इनहेरिटेंस से आते हैं, उसको माता पिता से मिलते हैं जो उसके अंदर बचपन से होते हैं। जो ब, कुछ बच्चे बहुत जल्दी चलते हैं, कुछ बच्चे थोड़ा देर से चलते हैं, किसी की मसल थोड़ा जल्दी डेवलप होती है, किसी की देर से होती है। ये काफी हद तक उसकी जेनेटिक्स पे भी डिपेंड करता है, उसके जीन्स पे भी डिपेंड करता है। Principle of spiral versus linear development. Spiral मतलब होता है आपका वर्तुलाकार भी कह सकते हैं या फिर आप इसे कुंडली नुमा भी कह सकते हैं, और लीनियर मतलब है रेखीय डेवलपमेंट। यहाँ पर ये बताया कि जो विकास है वो लीनियर है या फिर आपका वर्त, आप कहते हैं वर्तुलाकार या फिर कुंडली नुमा है। तो विकास की जो प्रक्रिया है वो कभी भी लीनियर नहीं होती, वो रेखीय नहीं होती है। अगर आप कहेंगे कि विकास की प्रक्रिया रेखीय है तो नहीं, विकास की प्रक्रिया रेखीय नहीं है, वो एक सीधी लाइन में नहीं चलती है, वो आपका क्या होती रहती है, घूमती रहती है कुंडली की तरह। आपने देखा होगा ना, आपकी नोटबुक्स होती है उसमें ऐसे स्पाइरल टाइप का होता है, तो वही स्पाइरल ये है यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। तो जैसे बच्चा कैसे बढ़ता है, he makes advancement during a particular period but takes rest in the next following. पहले बच्चा क्या करता है, कुछ सीखता है, कुछ लर्निंग करता है, फिर उसके बाद वो कुछ समय समय के लिए रुक जाता है। जब वो कुछ समय के लिए रुक जाता है, उसके बाद दोबारा से वो स्टार्ट करता है उस चीज को करना। तो यही क्या है आपका स्पाइरल डेवलपमेंट है। अगर मैं बात करूँ, जैसे बच्चा किसी चीज को सीखता है, पहली बार जब बच्चा सीखता है पहले उसको इंट्रोड्यूस कराया जाता है उस चीज से, फिर वो धीरे धीरे वो पहले समझता है, फिर उसकी प्रैक्टिस करता है, बार बार प्रैक्टिस करता है, एक बार सीखता है फिर प्रैक्टिस करता है। यही प्रैक्टिस आपको क्या कहलाती है, स्पाइरल डेवलपमेंट कहलाती है। बच्चे का कुछ समय तक रुक जाना, सीखने के बाद बच्चा कुछ समय तक, हमेशा बच्चा डेवलप नहीं करता, कुछ चीज को सीखने के बाद बच्चा थोड़ी देर रुक भी जाता है, फिर वो थोड़ा बैक आता है, फिर वो फॉरवर्ड जाता है। तो इसे बैक और फॉरवर्ड भी कह सकते हैं। इस आप डेवलपमेंट को, स्पाइरल को हम बैक और फॉरवर्ड भी कह सकते हैं। In advance further develop he turns back and makes forward again like a spiral. वो दोबारा से टर्न करता है, सीखने के बाद दोबारा वो टर्न करता है और आगे बढ़ता है, और ऐसे ही क्या बन जाता है हमारा स्पाइरल एक फॉर्म हो जाता है, जिसे हम स्पाइरल डेवलपमेंट कहते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो please like, subscribe and comment. Thank you for watching.